हिमाचल प्रदेश में ओपरेशन लोटस कभी भी सक्सेस्फुल नहीं होगा जैराम जी से निविदन करूँगा इस समय लोटस की बाते ना करे इस समय हिमाचल की परिस्तिती ठीक नहीं है अभी कृपया करके अपनी राजनीती को पिछे रखे लोग निर्माण मंत्री विकरमादित्यसिंग ने कहा कि विपक्षे इस आपदा की दौरान अपनी भूमी का निभाने में असफल रहा विपक्षे न सरकार मुखे मंत्री पर आरोप लगाए हैं जितना सरकार का दायत्व बनता है उतना ही इस आपदा के दौरान विपक्ष का भी था उन्हें साथ चलकर सरकार के साथ खड़े होकर मदद करनी चाहिए थी आपदा के दौरान से अब तक भाजपा के नेता बड़े नेताओं किसी का सुझाव नहीं आया सरकार के निंदा करने का कारे किया है नेता प्रतिपक्ष द्वारा ओपरेशन लोटस पर दिये जा रहे है बयान पर पलटवार करते हुए कैबिनेट मंत्री विक्रम आधिता सिंग ने कहा कि हिमाचल प्रदेश इस दौरान आपदा से जूज रहा है और इस तरह की बयान इस समय लोटस की बाते ना करे इस समय हिमाचल की परिस्तिती ठीक नहीं है अभी क्रिपया करके अपनी राजनीती को पिछे रखे और यहां पर सयोग करे सुखु जी का सयोग करे सरकार का सयोग करे हिमाचल को इस विप्रीत परिस्तिती से बाहर निकालने में अपना इतना लोब लालच अच्छा नहीं है और इतनी हवस जो है वो राजनितिक हवस जो है वो नहीं होनी चाहिए है ठीक है आपको मैंडेट दिया है to sit out in the opposition so be in the opposition and play a credible role in the opposition don't try to undermine political institutions by the might of the central government ये सई चीज नहीं है हिमाचल की हक में नहीं है और ये चीज मैं पूरी दावे के साथ कह सकता हूँ कि हिमाचल प्रदेश में Operation Lotus कभी भी successful नहीं होगा हिमाचल में एक मजबूत सरकार Congress Party की है 40 विधायक है और पूरा 5 साल Congress Party मुखे मंत्री जी के नितित्व में हिमाचल प्रदेश के अंदर कार्य करेगी और जो हमने बाते कही हैं उनको हम पूरा कर रहे हैं और हिमाचल प्रदेश की जनता पूरी मजबूती के साथ Congress Party के साथ खड़ी है और मुखे मंत्री जी के साथ खड़ी है ओपोजिशन मैं समझता हूँ कि बिना मतलब की criticism कर रहा है हर चीज़ पर आज तक जो उनके बड़े नेता हैं चाहे उनके विपक्ष के नेता है चाहे भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष है उनका कोई constructive इसमें सुझाव नहीं आया है और हर चीज़ पर केवल मुखे मंत्री जी का या सरकार की निंदा कर रहे हैं हर जगा जाकर मैं समझता हूँ वो सही नहीं है जितनी responsibility सरकार की है उतनी ही opposition की भी है और केंदर से सयोग प्रदेश को जो मिलना चाहिए था वो पूरी तरीके से नहीं मिला है अभी तक हमको करीबन 300 करोड रुपे प्रदेश को मिले है जिसके बारे में मुखे मंत्री जी ने भी कहा है मगर ये पैसा वो था जो हमको वैसे भी हिमाचल प्रदेश को डिजास्टर के रूप में इस financial year में मिलना था इससे addition अभी तक कुछ प्रदेश को कोई बड़ा package प्रदेश को नहीं मिला है ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए E&TV के Facebook पेज को लाइक करें और YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेर जरूर करें